हेलो फ्रेंड्स, ये है one O eight channel और आज का हमारा टॉपिक है how to keep a brain healthy and fit. तो आइए सीधा टॉपिक पे चलते हैं। एक अंकल एक्स होते हैं जो एक नई कार खरीद के लाते हैं और उस कार से वो डेली ऑफिस जाते हैं, मार्केट जाते हैं और उसको हर जगह यूज़ करते हैं। फिर कुछ दिनों बाद अंकल एक्स को ऑफिस के काम से घर से दूर जाना पड़ता है, जिस वजह से वो अपनी कार यूज़ नहीं कर पाते हैं। जब अंकल एक्स वापस आते हैं तो कहीं जाने के लिए अपनी कार को वापस स्टार्ट करते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली इस बार कार स्टार्ट नहीं होती है। बहुत बार ट्राई करने के बाद भी कार स्टार्ट नहीं होती है। लास्ट में अंकल एक्स थक के कहते हैं कि शायद मेरी कार पुरानी हो गई है, इसीलिए स्टार्ट नहीं हो रही है। तो क्या सही में अंकल एक्स की कार पुरानी हो गई है? No no no, car कम यूज़ होने से बंद पड़ गई है, ना कि पुरानी होने से। इस स्टोरी के थ्रू मुझे आप सबको ये बताना है कि एज से मेमोरी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ह्यूमन brain एक मसल है जिसको जितना ज़्यादा यूज़ करोगे उतना स्ट्रांग बनेगा और जितना कम यूज़ करोगे उतना वीक बनेगा। सो फ्रेंड्स, जो आज का हमारा टॉपिक है how to keep a brain healthy and fit, इसको हम कुछ पॉइंट से समझते हैं। Point number one, proper sleep, यानी कि पूरी नींद लेना। जब हम सो रहे होते हैं तो हमारा brain खुद को रिपेयर कर रहा होता है, वहीं जब हम कम सोते हैं तो वो खुद को रिपेयर नहीं कर पाता है, जिससे उसे नई मेमोरी क्रिएट करने में प्रॉब्लम्स आती हैं। सो brain को हेल्दी रखने के लिए पूरे दिन में छः से आठ घंटे ज़रूर सोना चाहिए। Point number two, drink water. Human body पचहत्तर परसेंट पानी से बना है और हर body के पार्ट्स को प्रॉपर फंक्शन के लिए प्रॉपर अमाउंट में water चाहिए। तो इसके पूरे चांसेस हैं जो कम पानी पीता है उसके brain की thinking ability, focus and concentration पे असर पड़ सकता है। सो पूरे दिन में दो से तीन लीटर पानी पिएं और अपने brain की एबिलिटी बढ़ाएं। Point number three, exercise. Exercise करते वक्त human heart maximum blood pump करता है, जिससे ह्यूमन brain को मैक्सिमम ऑक्सीजन मिलती है, जो brain की एफिशिएंसी के साथ साथ अटेंशन एंड अलर्टनेस को भी बढ़ा देती है। तो brain को हेल्दी रखने के लिए डेली exercise करना भी बहुत ज़रूरी है।
Point number four, healthy diet. Human brain पूरी body का बीस परसेंट एनर्जी कंज्यूम करता है। अगर Diet प्रॉपर एंड हेल्दी नहीं है तो memory loss, confusion, depression and other mental disorder होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अपने Diet को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी बनाएं और उसमें ऐड करें vegetables, nuts, fruits and whole grains. Last but not least, point number five, say no to bad addictions. जी हाँ, बैड एडिक्शन से मेमोरी पे बुरा असर पड़ता है, तो brain को हेल्दी रखने के लिए बैड एडिक्शन से हमेशा दूर रहें। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिनकी हेल्प से आप अपने brain को हेल्दी एंड Fit रख सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, जिससे आपको नई नई इन्फॉर्मेटिव videos मिलती रहें। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।